नमस्कार दोस्तों। दोस्तों फाइनेंशियल ईयर 21-22 असेसमेंट ईयर 22-23 के लिए फॉर्म्स इंट्रोड्यूस होने शुरू हो चुके हैं। ITR one form already introduce हो चुका है, सरकार ने उसे अपनी वेबसाइट पर डाल दिया है। दोस्तों ITR 1 के अंदर एक बहुत ही बड़ा चेंज आया है। अगर आप ITR 1 के अंदर अपनी रिटर्न फाइल करते हैं तो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है कि वह चेंज क्या है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर वो क्या चेंज आया है ITR 1 के अंदर, क्या कोई इंफॉर्मेशन जोड़ी गई है या कोई इंफॉर्मेशन घटाई गई है, उसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों, ITR 1 फॉर्म्स, जैसा कि आप और हम सभी जानते हैं कि सैलरीड पर्सन के ऊपर एप्लीकेबल होता है। जो सैलरीड पर्सन है और जिसकी बिजनेस इनकम नहीं होती है या जिसकी कैपिटल गेन से इनकम नहीं है, तो वह ITR 1 के अंदर अपनी रिटर्न को फाइल करता है। तो अब ऑब्वियस सी बात है कि अगर कोई चेंज आया होगा तो वो सैलरी से रिलेटेड ही चेंज आया होगा। तो वो चेंज क्या आया है, क्या इंफॉर्मेशन है? तो बेसिकली ITR 1 से पिछली जो भी इंफॉर्मेशन थी उनमें कोई चेंज नहीं किया गया, वो सभी इंफॉर्मेशन तो आपको भरनी ही है। इसके अलावा आपको एक इंफॉर्मेशन और भरनी है, यानी कि एक इंफॉर्मेशन अब ऐड कर दी गई है। वो इंफॉर्मेशन क्या है? इंफॉर्मेशन है दोस्तों कि अब आपको ओवरसीज रिटायरमेंट फंड से यदि कोई इनकम होती है तो आपको वह भी ITR 1 के अंदर शो करनी होगी। अब आप पूछेंगे कि sir overseas retirement fund income क्या होती है? तो दोस्तों, जो व्यक्ति विदेश में नौकरी करता है, अब सपोज उसने फॉरेन में नौकरी की और फॉरेन में नौकरी करने के बाद वो वहां से रिटायर हो जाता है, हिंदुस्तान में आकर के रहना शुरू कर देता है, तो उसको जो इनकम मिलती है, जो उसे वहां पे पेंशन मिलती है फॉरेन के अंदर, वो ऑब्वियस सी बात है जब वो इंडिया का रेजिडेंस है तो इंडिया में भी टैक्सेबिलिटी उसकी बनती है। तो उसे अब इनकम को यहां पर दिखाना होगा, चाहे वह इनकम उसको फॉरेन में मिल रही थी, उसको कोई पेंशन अगर फॉरेन में मिल रही थी, यानी कि फॉरेन कंपनी से उसे कोई पेंशन मिलती है जो अब इंडिया में अब उसके ऊपर टैक्सेबल बनती है, तो उसे वह सारी इनकम अब अपनी ITR में दिखानी होंगी। इसके अलावा ITR 1 फॉर्म्स में इस साल कोई भी मेजर चेंज नहीं किया गया है। जो इंफॉर्मेशंस पहले मांगी जा रही थी वो सभी इंफॉर्मेशंस आपको देनी होंगी। लेकिन इसके अलावा जो अभी मैंने आपको बताया, income from overseas fund, overseas income from overseas retirement fund से जो आपको जो इनकम मिल रही है वह भी अब आपको सेपरेटली डिस्क्लोज करनी होगी। आपको उसे बताना होगा कि भाई आपको कितनी इनकम ओवरसीज रिटायरमेंट फंड से मिली है।
तो दोस्तों ये था मेजर चेंज जो कि ITR-1 के अंदर आया है। कुछ और चेंजेस भी आए हैं ITR 2, 3, 4, 5 और 6 के अंदर भी, हम उन्हें सेपरेट वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। इसीलिए जुड़े रहिए हमारे साथ और हमारी वीडियोज को इसी प्रकार लाइक करते रहिए और दोस्तों को शेयर कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।